वेल तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आप लोग का स्वागत है Normy Wrestling में। इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं क्या हमें डब्ल्यू प्लान करते हुए दिखाई देने वाली है इस साल वॉर गेम्स, और उस वॉर गेम्स के अंदर क्या हमें ब्लड लाइन वर्सेस ब्लड लाइन की फ्यूड होते हुए दिखाई देगी, इसको लेकर क्या कुछ है इस बारे में बात करेंगे एंड डिस्कस करने वाले हैं Connor McGregor के फाइनली मैच कंफर्मेशन को लेकर कि हमें अगला मैच Connor McGregor का कौन सा देखने को मिलेगा, एंड Uncle Howdy के फैक्शन को लेकर एक काफ़ी बेहतरीन अपडेट आई है। तो भाई इन सारी अपडेट्स के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, और किसी ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी कुछ इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। ओके, सो चलते हैं फिर अपने टॉपिक की तरफ आते हैं और टॉपिक की शुरुआत करते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल Big E के डब्ल्यू रिटर्न को लेकर। तो भाई बिगी क्या हमें इन रिंग डब्ल्यू के अंदर रिटर्न करते हुए दिखाई देंगे, तो इसको लेकर क्या कुछ बिगी का कहना है। तो बिगी इसको लेकर ट्वीट करके भी कहते हैं, इवन एक्सप्लेन करते हुए दिखाई देते हैं कि वो हमें क्यों नहीं देखने को मिलेंगे। तो रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग और बिगी के अकॉर्डिंग यहाँ पर अभी भी मेडिकल डॉक्टर की तरफ से उनको क्लियर नहीं किया गया है डब्ल्यू के अंदर इन रिंग रिटर्न करने के लिए, और वो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकता है, ऐसा कुछ यहाँ पर बिगी का कहना है। यानी कि बिगी की इंजरी काफ़ी ज़्यादा सीरियस है थी, तो ऐसे में यहाँ पर बिगी को काफ़ी ज़्यादा भारी पड़ सकता है अगर काफ़ी खतरनाक बम्स उनको वापस से लगते हैं डब्ल्यू रिंग के अंदर, जो कि डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा सैड रहेगा। और भाई मुझे दुख होता है कि आज भी उस बंदे को क्यों डब्ल्यू डब्ल्यू ने अपने साथ रखा है, जिस बंदे ने यहाँ पर रिज हॉलैंड रिज हॉलैंड नाम था उसका, जिसने बिगी का इतना बेकार से गर्दन तोड़ दिया यार। मतलब बहुत ही बुरा लगता है किसी रेसलर के लिए जब वो उनका करियर ख़त्म होता है Wrestling इन रिंग के और उनके उम्र से पहले ही। I hope so कि बिगी को लेकर कुछ ना कुछ तो चमत्कार देखने को मिले, जैसे डैनियल ब्रायन और एज हमें रिंग के अंदर देखने को मिले। I hope so कि बिगी हमें वैसे रिंग के अंदर भी देखने को मिल सकते हैं, हैं तो मिल जाए तो बढ़िया रहेगा। बाकी अगले अपडेट की बात कर ले तो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है CM Punk के एडवर्टाइजमेंट को लेकर। तो CM Punk हमें आने वाला जो ड्राफ्ट देखने को मिलेगा, ड्राफ्ट के 26 तारीख यानी कि स्मैकडाउन के अंदर और 29 तारीख यानी कि डब्ल्यू के मंडे नाइट रॉ के अंदर, दोनों जगह CM Punk को ऑफिशियली एडवर्टाइज किया गया, यानी कि रॉ और स्मैकडाउन दोनों के ड्राफ्ट के टाइम पे CM Punk अवेलेबल होते हुए दिखाई देने वाले हैं रॉ और स्मैकडाउन दोनों के लिए। तो ये एक काफ़ी बड़ी खुशखबरी है। एंड let's see यहाँ पर यहाँ पर डब्ल्यू CM Punk को लेकर क्या फ्यूड को लेकर आगे चीज़ें बढ़ाते हुए दिखाई देगी, या फिर ड्राफ्ट में कुछ यहाँ पर चेंजेस देखने को मिलेंगे कि CM Punk कहीं स्मैकडाउन में चल जाए और ड्रू मैकिंटायर क्या पता कहीं रॉ के अंदर चले जाए। अगर ऐसा कुछ होता है तो सिनेरियो मैं आप लोग को डेफिनेटली बताना जरूर चाहूँगा, बट फिलहाल के टाइम पे ठीक ठाक है भाई। Let's see क्या होता है अभी, मतलब क्या चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिलती है CM Punk के साथ में, और एडवर्टाइज तो दोनों यानी कि दोनों ड्राफ्ट के दिन है। बाकी अगले अपडेट की बात कर ले तो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है Connor McGregor को लेकर। अब Connor McGregor को आप सभी लोग जानते रहोगे, दिसंबर के टाइम से ही अपडेट्स यहाँ पर देखने को मिल रही थी कि Connor McGregor उनका हमें नेक्स्ट फाइट देखने को मिल सकता है अल्टीमेट फाइटिंग चैंपियनशिप यानी कि UFC के अंदर।
और वो फाइट हमें कब तक देखने को मिलेगा इसको लेकर कुछ कंफर्मेशन नहीं देखने को मिल रहा था। कुछ लोग कह रहे थे UFC 300 में देखने को मिलेगा, 302 में देखने को मिलेगा, बट फाइनली ऑफिशियली कंफर्म हो चुका है। तो UFC का 303 जो शो देखने को मिलेगा ये होने वाला है 29 जून को। तो इस दिन कंफर्म किया गया है कि Connor McGregor versus Michael Chandler ये हमें देखने को मिलने वाला है। अब आप लोग को याद ही होगा डब्ल्यू के मंडे नाइट रॉ के अंदर माइकल चैंडलर ने कॉल आउट किया था Connor McGregor को फॉर the fight, और फाइनली UFC 303 के लिए ये भाई ये जो फाइट है ना, ये जो मैच है ये कंफर्म हो चुका है, जहां पर Connor McGregor और माइक चैंडलर फाइट करते हुए दिखाई देंगे, जो कि UFC 303 में 29 जून 2024, ये डेट याद रखना, उस दिन हमें इन दोनों की फाइट देखने को मिलने वाली है, Connor McGregor की एंड माइकल चैंडलर की। बाकी let's see क्या कुछ होते हुए दिखाई देता है, इंटरेस्टिंग तो रहेगा ही देखना, फाइटिंग ओवरऑल, मैच ओवरऑल। बाकी बढ़ लेते हैं वैसे नेक्स्ट वन अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है Uncle Howdy को लेकर। तो भाई क्या Uncle Howdy की जो फैक्शन है इसमें हमें काफ़ी कुछ बड़ी चीज़ें देखने को मिलने वाली है। अब ऑलरेडी सभी लोग जानते हैं कि हमें यहाँ पर मल्टीपल टीजेस रॉ और स्मैकडाउन दोनों के अंदर देखने को मिल रहा है, जहाँ पर रॉ के अंदर भी हमें एक हेलो करके वीडियो वीडियो फुटेज के अंदर ग्लिच देखने को मिला था, जहाँ पर जो कि ब्रॉन्सन रीड का सेगमेंट देखने को मिल रहा था। Then इसके बाद स्मैकडाउन के अंदर हमें सेगमेंट देखने को मिला, जो मैच हो रहा था बियांका का, उसके बीच में ग्लिच देखने को मिला, जिसमें वहाँ पर वो कहते हुए दिखाई दिए you forget about us, यानी कि काफ़ी कुछ चीज़ें टीजर्स देखने को मिल रही है। इवन यहाँ पर ऑफ एयर होने के बाद कुछ थीम सॉन्ग सा बजता हुआ दिखाई दे रहा है। तो सारी चीज़ें एक तरीके से क्लियर करते हुए दिखाई दे रही है कि क्या हमें यहाँ पर ब्रे वाइट के जो ब्रदर है यानी कि टायलर रोटुंडा यानी कि बो डालस जिनको हम डब्ल्यू के अंदर जानते हैं, वो रिटर्न करते हुए दिखाई देने वाले हैं एज अ Uncle Howdy. और सिर्फ और सिर्फ क्या Uncle Howdy ही देखने को मिलेंगे या फिर उनके साथ और भी सुपरस्टार्स देखने को मिलेंगे। अगर आपने लास्ट वाला जो फुटेज देखने को मिला था, मतलब जहाँ पर ग्लिच हुआ था, जिसके अंदर हमें देखने को मिला था कि उन्होंने कहा you forget about us, यानी कि तुम हमारे बारे में भूल चुके हो। अब यहाँ पर वो एक अकेलों को नहीं कह रहे हैं, वो यहाँ पर पूरे लोगों को कह रहे हैं। That means कि यहाँ पर वो ऐसा टीज कर रहे हैं कि हम अकेले नहीं, हमारे साथ कुछ लोगों को तुम मिस कर रहे हो, तुम भूल चुके हो। तो इसका क्या मतलब है कि यहाँ पर जो Uncle Howdy के टीजेस हैं ये यहाँ पर क्लियरली इंडिकेशन कर रहे हैं कि Uncle Howdy ही सिर्फ अकेले नहीं देखने को मिलेंगे, Uncle Howdy के साथ में मे भी हमें यहाँ पर अलेक्सा ब्लिस और Braun Strowman and even Erick Rowan तक देखने को मिल सकते हैं। यानी कि पूरी Uncle Howdy के साथ में वाइट वाली फैमिली यानी कि ब्रे वाइट की फैमिली, एक तरीके से कहे तो ब्रे वाइट 2.0 फैमिली हमें यहाँ पर वाइट फैमिली की 2.0 देखने को मिल सकती है। Uncle Howdy यहाँ पर और उनके साथ में Erick Rowan and Braun Strowman. बाकी let's see W इसको लेकर कैसे क्या शेप में लाते हुए दिखाई देती है प्लान्स को।
बट चीज़ें यहाँ पर ऐसी ही देखने को मिल सकती है। डब्ल्यू ऑलरेडी इस चीज़ को लेकर टीजेस करना शुरू कर चुकी है। अलेक्सा को लेकर टीज देखने को मिल रहा है, ड्रेड मेयर चैनल पे भी कुछ टीजेस ऐसे ही देखने को मिल रहे हैं। तो इन सारी टीजर्स को देखकर तो यही लग रहा है कि हमें यहाँ पर कोई फैक्शन देखने को मिलेगी, Uncle Howdy सिर्फ अकेले नहीं देखने को मिलने वाले हैं। तो अलेक्सा ब्लिस का डायरेक्शन तो पता था, but Erick Rowan and Braun Strowman का भी डायरेक्शन डब्ल्यू के अंदर साथ में देखने को मिलेगा। एंड that's why कि यहाँ पर Braun स्ट्रोमन अभी तक हमें डब्ल्यू के टीवी टैपिंग्स पर रिटर्न नहीं करते हुए दिखाई दिए हैं। I hope कि आप लोग मेरी बातों को समझ गए रहोगे। बाकी आप लोग के कुछ थॉट्स रहेंगे तो कॉमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर डिस्कस कर सकते हो। बाकी बढ़ लेते हैं नेक्स्ट वन अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये अपडेट है Roman Reigns bloodline versus the Rock bloodline. अब जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं डब्ल्यू यहाँ पर जिस तरीके से पूरी स्टोरी लाइन फॉर्म कर रही है, सोलो सिकोआ अपना एक अलग ही अंपायर तैयार कर रहे हैं, मतलब अपना अलग ही फैक्शन बना रहे हैं। Roman Reigns के साथ में ऑलरेडी उन्होंने धोखा दे दिया है पॉल हेमन को मारकर, मतलब पॉल हेमन की मोबाइल छीनकर तोड़कर डायरेक्टली वो कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि Roman Reigns के साथ में अब वो नहीं रहने वाले हैं। तो यहाँ पर सोलो सिकोआ और जो टामा टोंगा है वो तो ज्वाइन करते हुए दिखाई देंगे the Rock को, ऑब्वियसली the Rock उनके साइड हो सकते हैं। बट यहाँ पर प्रॉब्लम और भी देखने को मिल सकती है, जहाँ पे हमें हो सकता है कि डब्ल्यू Roman Reigns को रियूनियन करवाते हुए दिखाई दे जाए दी यूसोस यानी कि जे एंड जिमी के साथ में as a face superstar. Then इसके बाद डब्ल्यू प्लान कर सकती है पूरा वॉर गेम टाइप का सिनेरियो, जहां पर हमें जैकब फाटू, जिला फाटू, लेंस अनोया ये सब के सब देखने को मिले और सब ज्वाइन करते हुए दिखाई दे जाए। Then इसके बाद हमें सर्वाइवर सीरीज के अंदर bloodline versus bloodline, faction versus faction match देखने को मिले। सो ओवरऑल समझ के चल जाओ कि भाई जो सारी फ्यूड हमें यहाँ पर कंटिन्यू होते हुए दिखाई देने वाली है वो अब ऐसी ही देखने को मिलेगी। बाकी आप लोग के कुछ ओपिनियंस होंगे इन सारे अपडेट्स को लेकर तो कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना कर सकते हो। इंस्टा, Twitter, WhatsApp Channel सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर फॉलो कर लो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस। हर बार ये गेम करे, खून मेरा बॉयल करे, लिखनी है कहानी मुझे बोलो ना जुबानी, इन्हें ले लिया सौ फेरा, दिखता ना इनका सवेरा, वर्ड्स और रीलोड स्टार्टअप।